Hello बच्चों, let's read the question. The question over here says which of the following statement is true for bryophyta? Options are along with water absorption, roots also provide anchorment to plants, sporophyte is dominant, gametophyte is dominant and sporophyte is mostly parasitic, gametophyte is parasitic. तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे की कंसेप्ट डिस्कस करेंगे। की कंसेप्ट है हमारा ब्रायोफाइट्स, ब्रायोफाइट्स जिसे हम लोग are also called amphibians of plant kingdom. क्यों कहते हैं? Because they can live on soil but are dependent on, on water for sexual reproduction. तो एम्फीबियंस क्यों कहते हैं, ये यहाँ पे रीजन आया है कि वो सॉइल पे तो रह सकते हैं लेकिन वो डिपेंडेंट होते हैं अपने रिप्रोडक्ट, अ, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए जो है वो पूरे तरीके से वाटर पे डिपेंडेंट होते हैं। तो इस तरीके से हमारा ये जो है ब्रायोफाइट्स एम्फीबियंस कहलाते हैं प्लांट किंगडम की। अब जब बात करते हैं लाइफ साइकिल की, bryophyta के लाइफ साइकिल की, आएँगे कि जो है हमारा जो, अ, ब्रायोफाइट्स का, अ, लाइफ साइकिल होता है वो बहुत ही अल्टरेशन, अ, से गुजरता है, जनरेशंस के अल्टरेशन से, यानी कि एक साइकिल चलता है उसके लाइफ का। किस तरीके के कि, अ, लाइफ साइकिल लिखते हैं हम लोग कि life cycle of bryophytes involves alteration of generations with a haploid, एक हैप्लॉइड गैमेटोफाइट होता है। गैमेटोफाइट, गैमेटोफाइट कौन क्या है? गैमेटोफाइट जो है हमारा मेन प्लांट बॉडी है। इसका किसका? ब्रायोफाइट का मेन प्लांट बॉडी का हम लोग गैमेटोफाइट कहते हैं। वो राइज करता है, giving rise, giving rise to diploid sporophyte. Sporophyte को जो है ये राइज, आ, जन्म देता है, ठीक है। और इसमें जो है गैमेटोफाइट जो होगा, गैमेटोफाइट वो क्या होता है, वो डोमिनेंट होता है डोमिनेंट या हम लोग कह सकते हैं प्रोमिनेंट भी होता है, जिसको हम लोग कहते हैं लॉन्गर लिव्ड, ज्यादा जीने वाला, लॉन्गर लिव्ड। अब वहीं हमारा जो स्पोरोफाइट होता है, स्पोरोफाइट वो क्या होता है, कह सकते हैं रिसेसिव कह सकते हैं, या फिर हम लोग यहाँ पे एक वर्ड यूज करते हैं पारासाइटिक। पारासाइटिक होता है क्योंकि ये जो है as it remains attached to, attached to the gametophyte and derives nourishment या न्यूट्री न्यूट्रिशन भी कह सकते हैं यहाँ पे, न्यूरिशमेंट फ्रॉम इट। ये क्या करता है, यहाँ पे ध्यान देने की चीज है कि जो हमारा गैमेटोफाइट है वो क्या है, डोमिनेंट है, यानी कि वो किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, ये चीज ध्यान रखेंगे। और साथ ही साथ वो प्रोमिनेंट है, यानी कि लॉन्गर लिव्ड है। वही जो हमारा स्पोरोफाइट है वो क्या होता है, पैरासाइटिक होता है, यानी कि ये दूसरे किसी पे डिपेंड करता है। और वो किस पे डिपेंड करता है, क्योंकि ये हमेशा जो है ये remains attached to the gametophyte, ये गैमेटोफाइट से हमेशा अटैच्ड रहता है और वहाँ से न्यूरिशमेंट या न्यूट्रिशन भी प्राप्त करता है। अब हम क्वेश्चन की ओर वापस चलते हैं, जो हमारा statement दिया गया ब्रायोफाइट्स का कि along with water absorption roots also provide anchorment to plants. तो यहाँ पे ये statement बिल्कुल गलत हो जाता है, क्योंकि इनके पास ब्रायोफाइट्स के पास रूट जो है लैक करता है, lacks, lacks true roots, stems and leaves. True leaves, true stems या ट्रू रूट्स जो है वो लैक करता है। तो ये statement जो है हमारा पहला वो क्या हो जाता है, बिल्कुल ही इनकरेक्ट हो जाता है इस क्वेश्चन के लिए। फिर बात करते हैं स्पोरोफाइट इज डोमिनेंट। तो हम लोग जानते हैं, अभी ना हम लोगों ने जाना है कि स्पोरोफाइट जो है वो न्यूट्रिशन प्राप्त करता है किसके से, गैमेटोफाइट से। तो ये भी statement जो है वो रॉन्ग हो जाएगा, बल्कि डोमिनेंट कौन होता है हमारा, गैमेटोफाइट हो जाता है। statement सी कहता है कि gametophyte is dominant and sporophyte is mostly parasitic. तो यहाँ देख सकते हैं कि हम अभी हम लोगों ने डिस्कस किया कि गैमेटोफाइट जो है वो कैसा होता है, डोमिनेंट होता है, ये सही है। वहीं स्पोरोफाइट न्यूट्रिशन लेता है, मोस्टली जो है वो गैमेटोफाइट के पास डिपेंडेंट होता है, इसीलिए उसे हम लोग पैरासाइटिक कहते हैं। तो ये statement हमारा बिल्कुल करेक्ट है। वहीं जो लास्ट statement है कि गैमेटोफाइट इज पैरासाइटिक, तो अभी हम लोगों ने पढ़ा है कि गैमिटोफाइट जो है वो क्या होता है? डोमिनेंट होता है, वो किसी पे डिपेंडेंट नहीं होता है, साथ ही साथ प्रोमिनेंट होता है। तो ये स्टेटमेंट भी हमारा जो है रॉन्ग हो जाता है। तो हमारा फाइनल एंड करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है? ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा करेक्ट एंड फाइनल आंसर है इस क्वेश्चन के लिए। तो आशा करते हैं आप लोग इस क्वेश्चन को अच्छी तरीके से समझ गए हैं। All the best, thank you.